दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के एनसीईआरटी भूगोल का अध्याय तीन, जल संसाधन। दोस्तों कहा जाता है कि जल ही जीवन है और जल के बिना इस जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। आज इसी के बारे में हम पढ़ेंगे कि जल किस प्रकार से हमारे लिए जो है जीवन का कार्य करता है, हमारे लिए कैसे उपयोगी है, जल संरक्षण की आवश्यकता क्यों है और जल को बचाने के क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं। आइए देखते हैं एक छोटी सी कहानी। पिंकी, क्या तुमने टीवी पर असम में आई बाढ़ पर दिल दहलाने वाली रिपोर्ट देखी? हे भगवान, उसने क्या प्रलय मचाई है, रास्ते में जो कुछ आया बर्बाद कर दिया और वो बहा ले गई। ये एक स्टूडेंट बोलता है। पिंकी कहती है कि हाँ चिंटू, मैंने देखा कि ये आश्चर्यजनक नहीं है कि जल जीवन तो दे सकता है और ले भी सकता है। हम पानी के बिना क्या करेंगे? मेरे पिताजी मुझे बचा रहे, बता रहे थे कि उनके कारखाने में बहुत सारी चीज़ों के लिए बहुत सारे मात्रा में जल की आवश्यकता होती है। क्या तुम जानते हो कि मशीनों को ठंडा करने के लिए भी जल की आवश्यकता होती है और कारखाना भी जो चलता है वो जल विद्युत संयंत्र द्वारा पैदा की हुई बिजली से चलता है। इसलिए अब मैं समझ सकती हूँ कि विभिन्न युगों में मानव नदियों और अन्य जल स्रोतों जैसे झरनों, झीलों, पोखरों और मरुद्यानों के आसपास क्यों बसता था। तो इसलिए बसता था कि जल के बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है और जल हमारे लिए महत्वपूर्ण संसाधन है। दोस्तों आप जानते हैं कि तीन चौथाई धरातल जल से ढका हुआ है, लेकिन जो है इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रयोग में जो हम जल लाते हैं, अलवणीय जल या मीठा जल, उसका अनुपात बहुत कम है। यह अलवणीय जल हमें सतही अपवाह और भूजल स्रोत से प्राप्त होता है, जिनका लगातार नवीकरण और पुनर्भरण जलीय चक्र द्वारा होता है। सारा जल जो है वो जलीय चक्र में गतिशील रहता है, जिसे जल नवीकरण सुनिश्चित होता है। यानी जल चक्र की एक प्रक्रिया चलती है जिसके कारण जो है वो जल चक्र संचालित होता है। आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि जब पृथ्वी का तीन चौथाई भाग जल से घिरा है और जल एक नवीकरण योग्य संसाधन है, तब भी दुनिया के अनेक देशों और क्षेत्रों में जल की कमी हो जाती है। ऐसा क्यों है और ये भविष्यवाणी क्यों की जा रही है कि 2025 में 20 करोड़ लोग जल की नितांत कमी झेलेंगे? दोस्तों ऐसा इसलिए है कि जल जो है एक दुर्लभ संसाधन है और जल संरक्षण और प्रबंधन की आवश्यकता है। जल के विशाल भंडार और इसके नवीकरण योग्य गुणों को होते हुए भी ये मुश्किल है कि हमें जल की दुर्लभता का सामना करना पड़ सकता है। जैसे ही हम जल के कमी की बात करते हैं तो हमें तत्काल ही कम वर्षा वाले क्षेत्रों या सूखाग्रस्त इलाकों का ध्यान आता है।
हमारे मानस पटल पर राजस्थान के मरुस्थल और जल से भरे मटके संतुलित करती हुई, जल भरने के लिए लंबा रास्ता तय करती हुई पनिहारिनों के चित्र चित्रित हो जाते हैं। और ये सच है कि वर्षा में वार्षिक और मौसमी परिवर्तन के कारण जल संसाधनों की उपलब्धता में समय और स्थान के अनुरूप विभिन्नता है, लेकिन अधिकतया जल की कमी इसके अत्यधिक शोषण, अत्यधिक प्रयोग, अत्यधिक दोहन और समाज के विभिन्न वर्गों में जल के असमान वितरण के कारण होती है। दोस्तों, क्या ये संभव है कि किसी क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में जल संसाधन होने के बावजूद भी वहाँ जल की दुर्लभता हो? हमारे कई शहर इसके उदाहरण हैं। इसलिए जल की दुर्लभता और अत्यधिक बढ़ती जनसंख्या और उसके परिणाम स्वरूप जल की मांग और उसके असमान वितरण का परिणाम हो सकता है। तो जल होने के बावजूद जल की दुर्लभता या जल की समस्या जो है क्यों होती है? इसका कारण ये है कि असमान वितरण। जल अत्यधिक जनसंख्या के लिए घरेलू उपयोग में नहीं बल्कि अधिक अनाज उगाने के लिए भी चाहिए। सिंचाई करने के लिए बहुत अधिक जल की आवश्यकता होती है। अनाज का उत्पादन बढ़ाने के लिए जल संसाधनों का अतिशोषण करके ही सिंचित क्षेत्र का क्षेत्रफल बढ़ाया जा सकता है और शुष्क ऋतु यानी सूखे ऋतुओं में भी खेती की जा सकती है। और सिंचित कृषि में जल का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है। शुष्क कृषि तकनीकों और सूखा प्रतिरोधी फसलों के विकास द्वारा अब कृषि क्षेत्र में क्रांति लाने की आवश्यकता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, कैसे एक बालक जो है वो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में जो है चला जा रहा है और एक और इजराइल जैसे 25 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले देश में जल का कोई अभाव नहीं है, तो दूसरी ओर 114 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले हमारे देश में प्रतिवर्ष किसी न किसी भाग में सूखा पड़ता है और ये विडंबना की बात है। दोस्तों, देश में हमारे जो जल की उपलब्धता है और उसका स्वरूप है उसके अनुसार समुचित जल प्रबंधन नहीं है। वाटर मैनेजमेंट नहीं होने के कारण वर्षा का जल नदी नालों में बहकर समुद्र में चला जाता है और एक प्रकार से देखा जाए जल के संरक्षण, उसके मैनेजमेंट यानी नियमन और प्रबंधन की समस्या के कारण ही हमारे यहाँ जल का संकट होता है। दोस्तों, आपने टेलीविज़न पर विज्ञापनों में देखा होगा कि बहुत से किसानों के खेतों पर अपनी निजी कुएँ और नलकूप हैं जिनसे वो सिंचाई करके अपना उत्पादन बढ़ाते हैं। लेकिन इसका एक दुष्प्रभाव ये होता है कि भूजल स्तर नीचे चला जाता है। स्वतंत्रता के बाद भारत में तेज़ी से औद्योगिकरण और शहरीकरण हुआ है और विकास के अनेक अवसर भी मिले हैं। आजकल हर जगह देखा जाए तो बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ या मल्टीनेशनल कंपनियाँ औद्योगिक घरानों के रूप में फैली हुई हैं।
उद्योगों की बढ़ती संख्या के कारण जो मीठा या अलवणीय जल संसाधन है उन पर दबाव बढ़ा है, क्योंकि उद्योगों में बहुत अधिक जल की आवश्यकता पड़ती है, उसको चलाने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, उसके लिए जल पूर्ति विद्युत पूर्ति से होती है। भारत में कुल विद्युत का लगभग 22% भाग जल विद्युत यानी हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी से प्राप्त होता है। इसके अलावा जो शहरों की जनसंख्या बढ़ रही है उसके दैनिक उपभोग के लिए, जीवन शैली के लिए जल और ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ी है। लेकिन इनसे संबंधित समस्याएं और भी गहरी हुई हैं। यदि आप शहरी आवास समितियों या कॉलोनियों पर नज़र डालेंगे तो आप पाएंगे कि उनके अंदर जल पूर्ति के लिए नलकूप स्थापित किए गए हैं। इनमें कोई आश्चर्य नहीं है कि शहरों में जल संसाधनों का अतिशोषण हो रहा है और इनकी कमी होती जा रही है। दोस्तों, अब तक हमने जल दुर्लभता के मात्रात्मक पहलू की बात की है। एक स्थिति ऐसी भी आती है जहां लोगों को आवश्यकता के लिए काफ़ी जल संसाधन है, फिर भी इन क्षेत्रों में जल की दुर्लभता है। ये दुर्लभ दुर्लभता या समस्या क्यों है? ऐसा इसलिए है कि जल अधिक मात्रा में उपलब्ध होने के कारण उसकी गुणवत्ता खराब है, यानी कि वो हमारे प्रयोग के लिए नहीं है, वो गंदा है या नमकीन है, अपशिष्ट रसायन और कीटनाशक द्वारा प्रदूषित है। इसलिए जल की उपलब्धता होने के बावजूद भी हम लोग कुछ जल को प्रयोग नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, भारत की जो नदियां हैं, विशेषकर छोटी सरिताएं हैं, ये जहरीली धाराओं में बदल गई हैं और बड़ी नदियां जैसे गंगा, यमुना भी कोई शुद्ध नहीं रह गई हैं। इसका कारण ये है कि बढ़ती जनसंख्या के कारण कृषि, आधुनिकीकरण, नगरीकरण और औद्योगिकरण का भारत की नदियों पर बहुत अधिक दुष्प्रभाव पड़ा है और ये संकट हर दिन गहराता जा रहा है। इससे संपूर्ण जीवन खतरे में है। दोस्तों, आपने ये भी अनुभव किया होगा कि समय की मांग है कि हम अपने जो जल संसाधन हैं यानी waterresources हैं उनका संरक्षण करें, उनका प्रबंधन करें, स्वयं को स्वास्थ्य संबंधी खतरों से बचाएं, खाद्यान्न सुरक्षा करें, अपनी आजीविका और उत्पादन क्रियाओं की निरंतरता को सुनिश्चित करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि हम अपने पारितंत्र को निम्नीकृत यानी उसकी गुणवत्ता को खराब होने से बचाएं। आइए जानते हैं बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं और समन्वित जल प्रबंधन। दोस्तों, हम जल का संसाधन, संरक्षण और प्रबंधन कैसे करें? पुरातत्व वैज्ञानिक और ऐतिहासिक अभिलेख या दस्तावेज जो हैं वो हमें बताते हैं कि प्राचीन काल से सिंचाई के लिए पत्थर और मलबे से बांध, जलाशय और झीलों के तटबंध और नहरों जैसी उत्कृष्ट जलीय कृतियाँ बनाई गई हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि हमने ये परिपाटी आधुनिक भारत में भी जारी रखी है और अधिकतर नदियों के बेसिन में बांध बनाए गए हैं।
दोस्तों, ईसा से एक शताब्दी पहले इलाहाबाद के नज़दीक श्रृंगवेरा में गंगा नदी की बाढ़ के जल को संरक्षित करने के लिए एक उत्कृष्ट जल संग्रहण तंत्र बनाया गया था। इसके अलावा चंद्रगुप्त मौर्य के समय बृहत स्तर पर बांध, झील और सिंचाई तंत्रों का विकास करवाया गया था। कलिंग जो कि वर्तमान ओडिशा में है, नागार्जुन कोंडा जो आंध्र प्रदेश में है, वेन्नूर जो कर्नाटक में है और कोल्हापुर जो महाराष्ट्र में है, वहाँ भी उत्कृष्ट सिंचाई तंत्र होने के सबूत मिले हैं। और अपने समय की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में से एक भोपाल झील ग्यारहवीं शताब्दी में बनाई गई थी और चौदहवीं शताब्दी में इल्तुतमिश में इल्तुतमिश ने दिल्ली में सीरी फोर्ट क्षेत्र में जल की सप्लाई के लिए एक हौज खास का निर्माण बनवाया था, जो कि एक विशेष रूप से विशेषीकृत तालाब था। यहाँ पर देखिए, ये जो है दोस्तों, ये हीराकुंड बांध है, महानदी पर बनाया गया है। दोस्तों, बांध क्या होता है? बांध जल संरक्षण और जल प्रबंधन के लिए आवश्यक होता है। परंपरागत बांध नदियों और वर्षा जल को इकट्ठा करने के लिए, बाद में उससे खेतों की सिंचाई के लिए जल उपलब्ध करवाते थे। और आजकल बांध सिर्फ सिंचाई के लिए नहीं बनाए जाते, बल्कि उनका उद्देश्य बहुउद्देशीय हो गया है। इसलिए ऐसी परियोजनाओं को बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं कहा जाता है। इसमें जल का उपयोग सिंचाई के लिए और बहते हुए जल को इकट्ठा करके उसका उपयोग टरबाइन चलाकर विद्युत उत्पादन के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, बांध जो होता है बहते जल को रोकने, दिशा देने या बहाव कम करने के लिए खड़ी की गई बाधा है, जो आमतौर पर जलाशय, झील अथवा जलभरण बनाती है। बांध का अर्थ जलाशय से लिया जाता है, न कि इसके ढांचे से। और अधिकतर बांधों में एक ढलवा हिस्सा होता है जिसके ऊपर से या अंदर से जल रुक रुक कर या फिर लगातार बहता है। बांधों का वर्गीकरण उनकी संरचना, उद्देश्य और ऊंचाई के अनुसार किया जाता है। संरचना में उनमें प्रयुक्त पदार्थों के आधार पर बांधों को लकड़ी के बांध, तटबंध बांध या पक्का बांध के अलावा कई उपवर्गों में बांटा जाता है। ऊंचाई के अनुसार ये बड़े बांध और छोटे बांध होते हैं और जो है बांध जो हैं बहुत ही आवश्यक होते हैं। स्वतंत्रता के बाद जो है बांधों का विकास किया गया, बहुउद्देशीय परियोजनाओं का विकास किया गया और इसी कारण जो आधुनिक भारत के मंदिर की संज्ञा जवाहरलाल नेहरू ने बांधों को कहा है। उनका मानना था कि ये जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं हैं, इनके चलते कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था, औद्योगिकरण और नगरीय अर्थव्यवस्था सभी कुछ में विकास होगा। दोस्तों देखिए, कुल मिलाकर बांध जो होते हैं ये नदियों पर बांध बनाने और उनका बहाव नियंत्रित करने से उनका जो प्राकृतिक बहाव होता है, जो अपने आप से बहाव होता है, वो रुकता है। इसके कारण तलछट बहाव कम होता है और अत्यधिक तलछट जलाशय की तली पर जमा होता है। नदी का तल अत्यधिक चट्टानी हो जाता है और नदी जलीय जीव आवासों में भोजन की कमी हो जाती है। बांध जो है नदियों को टुकड़े में बांट देते हैं, जिससे विशेषकर अंडे देने वाले की ऋतु में जलीय जीवों का नदियों में स्थानांतरण अवरुद्ध हो जाता है। बाढ़ के मैदान में बनाए जाने वाले जलाशयों द्वारा वहाँ मौजूद वनस्पति और मिट्टी जल में डूब जाती है, जो कालांतर में अपघटित हो जाती है। दोस्तों, जो बहुउद्देशीय परियोजनाएँ हैं और बड़े बांध, ये कई प्रकार के पर्यावरणीय आंदोलन जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन और टिहरी बांध आंदोलन के कारण बन गए हैं। इन परियोजनाओं का विरोध स्थानीय समुदायों द्वारा बृहद स्तर पर विस्थापन के कारण होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जो स्थानीय लोग हैं उनकी ज़मीन, आजीविका और संसाधनों से लगाव और नियंत्रण होती है। अगर मान स्थानीय लोगों को इन परियोजनाओं का लाभ नहीं मिल रहा है तो किसको मिलता है? शायद जमींदारों और बड़े किसानों को या उद्योगपतियों या कुछ नगरीय केंद्रों को, क्योंकि जो स्थानीय समुदाय है वो तो विस्थापित हो जाते हैं, उनके स्थान जल, उनका जो जड़ है, मूल स्थान है, आजीविका के साधन समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, सिंचाई ने कई फसलों के प्रारूप में परिवर्तित कर दिया है, जहां किसान जलगहन और वाणिज्य फसलों की ओर से आकर्षित हो रहे हैं। इससे एक समस्या और होती है, अत्यधिक सिंचाई करने से मृदाओं के लवणीकरण जैसी गंभीर समस्या होती है और इसी दौरान इसने अमीर अमीर भूमि मालिकों और गरीब भूमिहीनों में सामाजिक दूरी भी बढ़ाई है। और हम जानते हैं कि बांध उसी जल के अलग-अलग उपयोग और लाभ चाहने वाले लोगों के बीच संघर्ष पैदा करते हैं। गुजरात में साबरमती बेसिन में सूखे के दौरान नगरीय क्षेत्रों में अधिक जलापूर्ति देने पर परेशान किसान उपद्रव पर उतारू हो गए थे और बहुउद्देशीय परियोजनाओं की लागत और लाभ के बंटवारे को लेकर अंतर्राज्यीय झगड़े भी होते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देखिए कि नर्मदा बचाओ आंदोलन एक गैर सरकारी संगठन है जो जनजाति लोगों, किसानों, पर्यावरणविदों और मानवाधिकार कार्यकर्ताओं को गुजरात में नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध के विरोध में लामबंद करता है। मूल रूप से ये आंदोलन जंगलों के बांध के पानी में डूबने जैसे पर्यावरणीय मुद्दों पर केंद्रित था। हाल में इस आंदोलन का लक्ष्य बांध से विस्थापित गरीब लोगों को सरकार से संपूर्ण पुनर्वास सुविधाएं दिलाना हो गया। लोगों ने ये सोचा कि उनकी यातनाएं व्यर्थ नहीं जाएंगी, विस्थापन का शोक स्वीकार किया और यह विश्वास करके कि सिंचाई के प्रसार से वे मालामाल हो जाएंगे। प्रायः रिहंद के उत्तरजीवियों ने हमें बताया कि उन्होंने अपने कष्टों को देश के लिए कुर्बानी के रूप में स्वीकार किया, लेकिन अब 30 साल के कड़े अनुभव के बाद जब उनकी आजीविका और अत्यधिक जोखिमपूर्ण हो गई है तो पूछते जा रहे हैं कि हमें ही देश के लिए कुर्बानी के लिए क्यों चुना गया।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं सरदार सरोवर बांध गुजरात में नर्मदा नदी पर बनाया गया है। ये भारत की एक बड़ी जल संसाधन परियोजना है। इसमें चार राज्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान शामिल हैं। सरदार सरोवर परियोजना गुजरात में 9,490 गांवों और 173 कस्बों और राजस्थान के 124 गांवों के सूखाग्रस्त और मरुस्थली भागों को जल की आवश्यकता को पूरी करती है। एक विशेष तथ्य और आपके लिए कि कृष्णा गोदावरी विवाद जो है उसकी शुरुआत महाराष्ट्र सरकार द्वारा कोयना नदी पर जल विद्युत परियोजना के लिए बांध बनाकर जल की दिशा परिवर्तन कर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश सरकारों द्वारा आपत्ति जताए जाने से हुई थी और इससे इन राज्यों में पड़ने वाले नदी के निचले हिस्सों में जल प्रवाह कम हो जाएगा और कृषि और उद्योग पर विपरीत असर पड़ेगा। यहाँ पर देखिए भारत के मुख्य नदियाँ और बांध। यहाँ देखिए दोस्तों सलाल प्रोजेक्ट जो है ये देखिए चिनाब नदी पर बनाया गया है और टिहरी, टिहरी बांध यहाँ पर उत्तराखंड में जो है भागीरथी नदी पर बनाया गया है। नरोरा, नरोरा जल विद्युत केंद्र है यहाँ पर। इसके अलावा देखिए तिलैया बांध, कोनार, पंचेत हिल बांध, मेथान बांध ये आपके दामोदर नदी पे बनाए गए हैं। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध है। चंबल नदी पर आपका राणा प्रताप सागर और गांधी सागर है। इसके अलावा दोस्तों कृष्णा नदी, कोयना नदी पर देखिए एक परियोजना है। कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध है। तुंगभद्रा नदी पर तुंगभद्रा परियोजना है। कावेरी नदी पर मेट्टूर डैम है। तो इस इस तरह से मुख्य नदियां और प्रमुख बांध है। दोस्तों नदी परियोजनाओं पे अनेक आपत्तियां उठी हैं और उनके उद्देश्यों में विफल हो जाने पर है। ये एक विडंबना है कि जो बांध बाढ़ नियंत्रण के लिए बनाए जाते हैं उनके जलाशयों में तलछट जमा होने से बांध का कारण भी बन जाते हैं और जब बहुत अधिक वर्षा हो जाती है तो बड़े बांध कई बार बाढ़ नियंत्रण में असफल हो जाते हैं। दोस्तों वर्ष 2006 में महाराष्ट्र और गुजरात में भारी वर्षा के दौरान बांधों से छोड़े गए जल की वजह से बाढ़ की स्थिति आ गई थी। इन बाढ़ों से न केवल जान माल का नुकसान होता है, बृहद स्तर पर मृदा अपरदन भी होता है। दोस्तों ये माना जाता है कि भूमि निम्नीकरण की संभावनाएं इससे बढ़ती हैं और पृथ्वी पर अधिक दबाव बढ़ने से उस क्षेत्र में भूकंप की संभावना भी बढ़ जाती है। वर्षा जल संग्रहण क्या है? दोस्तों रेन वाटर हार्वेस्टिंग या वर्षा जल संग्रहण क्या है? बहुत से लोगों का ये मानना है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं के अलाभप्रद असर और उन पर उठे विवादों के चलते वर्षा जल संग्रहण सामाजिक, आर्थिक और पारिस्थितिकी तौर पर एक व्यवहार्य विकल्प है।
प्राचीन भारत में उत्कृष्ट जलीय निर्माणों के साथ जल संग्रहण के ढांचे भी पाए जाते थे। लोगों को वर्षा पद्धति और मृदा के गुणों के बारे में ज्ञान था। उन्होंने स्थानीय पारिस्थितिकी स्थितियों के आधार पर जल आवश्यकता अनुसार वर्षा जल, भौम जल, नदी जल और बाढ़ जल के संग्रहण के अनेक तरीके विकसित किए थे। पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में लोगों ने जो है गुल अथवा कुल पश्चिमी हिमालय में वाहिकाएं नदी की धारा का रास्ता बदलकर जल के खेतों की सिंचाई के लिए बनाई है। पश्चिमी भारत में राजस्थान में पीने का जल एकत्र करने के लिए छत पर वर्षा जल संग्रहण का तरीका प्रचलित था और पश्चिम बंगाल के बाढ़ के मैदान में लोग अपने खेतों की सिंचाई के लिए बाढ़ जल वाहिकाएं बनाते थे। शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में खेतों में वर्षा जल एकत्र करने के लिए गड्ढे बनाए जाते थे ताकि मृदा को सिंचित किया जा सके और जल को संरक्षित करके उसकी जो है सिंचाई देर तक की जाए। दोस्तों, राजस्थान के अर्धशुष्क और शुष्क क्षेत्रों में विशेषकर बीकानेर, फलोदी और बाड़मेर में लगभग हर घर में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टांका हुआ करते थे। इनका आकार एक बड़े कमरे जितना हो सकता है। फलोदी में एक घर में 6.1 मीटर गहरा, 4.27 मीटर लंबा और 2.44 मीटर चौड़ा टाँका था। टाँका यहाँ सुविकसित छत वर्षा जल संग्रहण तंत्र का अभिन्न अंग है। यहाँ पर देखिए हैंडपंप के माध्यम से पुनर्भरण किस प्रकार से किया जा रहा है। देखिए यहाँ पे वर्षा जल छत पर एकत्र होता है और पाइप के रास्ते नल के तरफ आता है। Are you a water harvester? This monsoon join us in counting the rain drops. तो यहाँ पर देखिए वाटर हार्वेस्टिंग को यहाँ पर एडवर्टाइज किया जा रहा है। इसके अलावा बेकार पड़े हुए कुएं के माध्यम से वर्षा जल का पुनर्भरण किया जा रहा है। दोस्तों, पुनर्भरण के कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं? इसमें पीवीसी पाइप का प्रयोग करके छत का वर्षा जल एकत्र किया जा सकता है। रेत और ईंट का प्रयोग करके जल का छन्नन किया जा सकता है। भूमिगत पाइप के द्वारा जल हौज तक ले जाता है, जहां से इसे तुरंत प्रयोग में लाया जा सकता है और हौज से अतिरिक्त जल कुएं तक ले जाया जाता है और कुएं का जल भूमिगत जल को जो है रिफिल करता है, पुनः उसको पुनर्भरण करता है और बाद में इस जल का उपयोग किया जा सकता है। यहाँ पर देखिए एक कुल में वर्तुल ग्रामीण तालाब बनता है। काजा गांव के चित्र के अनुसार इसमें ज़रूरत पड़ने पर पानी छोड़ सकते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर जो बताया गया है कि राजस्थान के अनेक इलाकों में वर्षा जल संग्रहण का जो तरीका होता था, घर या आंगन में बनाया जाता था। घर की ढलवा छतों से ये पाइप से जुड़े होते हैं और वर्षा का जल उन भूमिगत टैंकों में इकट्ठा होता था और टैंक जो होते थे वर्षा जल अगली वर्षा ऋतु तक उसमें संग्रहित किया जा सकता था। और वर्षा जल अथवा पालर पानी जैसा कि इसे इन क्षेत्रों में पुकारा जाता है, प्राकृतिक जल का शुद्धतम रूप समझा जाता है। कुछ घरों में टाँकों के साथ भूमिगत कमरे भी बनाए जाते हैं क्योंकि जल का यह स्रोत इन कमरों को ठंडा रखता था, जिससे गर्मी में राहत मिलती है।
दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। दुख की बात यह है कि आज पश्चिमी राजस्थान में छत वर्षा जल संग्रहण की रीत इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध बारहमासी पेयजल के कारण कम होती जा रही है। कुछ घरों में टाँका की सुविधा अभी भी उपलब्ध है क्योंकि उन्हें नल के पानी का स्वाद पसंद नहीं है। सौभाग्य से आज भी भारत के कई ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जल संरक्षण और संग्रहण का तरीका प्रयोग में लाया जा रहा है। कर्नाटक के मैसूर जिले में स्थित एक सुदूर गांव गंथाठूर में ग्रामीणों ने अपने घर में जल आवश्यकता पूर्ति छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था की हुई है और गांव के 200 घरों में ये व्यवस्था है और इस गांव ने वर्षा जल संपन्न गांव की ख्याति अर्जित की है। यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है वर्षा जल संग्रहण ढांचों के बारे में जो है आप देख सकते हैं। कुल मिलाकर यहाँ पे किस तरह से वर्षा जल संग्रहण के लिए जो है बनाया गया है तरीका। दोस्तों, रोचक तथ्य के बारे में जानते हैं। मेघालय की राजधानी आप जानते हैं कि शिलांग है। शिलांग मेघालय की राजधानी है दोस्तों। यहाँ पर छत पर वर्षा जल संग्रहण प्रचलित है। यह रोचक इसलिए है क्योंकि चेरापूंजी और मासिनराम में दुनिया में सर्वाधिक वर्षा होती है। शिलांग से 55 किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह शहर पीने के जल की कमी का गंभीर सामना करता है और शहर के लगभग हर छत पे वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था है। घरेलू जल आवश्यकता की कुल मांग के लगभग 15 से 25 प्रतिशत हिस्से की पूर्ति छत के जल से होती है। दोस्तों, छत के जल का संग्रहण थार के सभी शहरों और ग्रामों में प्रचलित था। वर्षा जल की जो कि घरों की ढालू छतों पर गिरता है उससे पाइप द्वारा भूमिगत टांका के अंदर ले जाते हैं, जो मुख्यतः घर अथवा आंगन में बना होता था। ऊपर ये जो चित्र दिखाया गया है इसमें आप देख सकते हैं कि जल पड़ोसी की छत से एक लंबे पाइप के द्वारा लाया जा रहा है। यहाँ पड़ोसी की छत का उपयोग वर्षा जल को एकत्र करने के लिए किया गया है। दोस्तों, इसके अलावा ये देखिए सिंचाई की विभिन्न पद्धतियाँ हैं। ये अपने यहाँ जुगाड़ पद्धति या देसी पद्धति है, बांस ड्रिप सिंचाई। मेघालय में नदियों और झरनों के जल को बांस द्वारा बने पाइप द्वारा एकत्रित करके 200 वर्ष पुरानी विधि प्रचलित है। 18 से 20 लीटर पानी बांस पाइप में आ जाता है और उसे सैकड़ों मीटर की दूरी तक ले जाया जाता है और अंत में पानी का बहाव 20 से 80 बूंद प्रति मिनट तक घना घटाकर पौधे पर छोड़ दिया जाता है। पहाड़ी शिखरों पर देखिए सदा नीरा झरनों की दिशा परिवर्तित करने के लिए बांस के पाइपों का उपयोग किया जाता है और इन पाइपों के माध्यम से गुरुत्वाकर्षण द्वारा जल पहाड़ के निचले स्थानों तक पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, यदि पाइपों को सड़क के पार ले जाना होता है तो उन्हें भूमि से ऊंचाई पर उठाकर इन पाइपों के द्वारा ले जाया जाता है। बांस से निर्मित चैनल से पौधे के स्थान तक जल का बहाव परिवर्तित किया जाता है और पौधे तक बांस के पाइप से बनाई गई बिछाई गई विभिन्न जल शाखाओं में वितरित किया जाता है, जिससे जल का नुकसान नहीं होता है।
दोस्तों, तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जहां पूरे राज्य में हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण ढांचों को बनाना आवश्यक कर दिया गया है और इसमें दोषी व्यक्तियों पर कार्रवाई किए जाने की भी व्यवस्था है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो दसवीं कक्षा के भूगोल का तीसरा अध्याय जल संसाधन। जल हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है। जल के बिना जीवन नहीं है, जल ही जीवन है ये कहा जाता है। हमें जल को संग्रहित करने, इनका संरक्षण करने और इसको जो है व्यापक स्तर पर प्रबंधन करने की आवश्यकता है, ताकि अगर जो हम किसी प्रकार से जल संकट से फंस जाते हैं या जल की समस्या में पड़ जाते हैं तो जो हमारे संग्रहित किया हुआ जल है, रिजर्व किया हुआ जल है, उसको प्रयोग में ला सकें। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।